What is up YouTube? My name is Aditya and welcome back to my channel The Indian Algo. इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ Nifty और BankNifty का pre analysis for the entire coming week starting from 16th September. अगर आप इस चैनल पे नए हो और आपने मेरा फ्री टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है, so the link is down in the description. यहाँ पे मैं आपके साथ शेयर करता हूँ Live Market में कि प्राइस कहाँ पे रन कर सकता है। ये है थर्सडे का दिन जब Nifty एकदम कंसोलिडेट कर रहा था और मैंने यहाँ पे भेजा था all of this should be taken out very soon, 25,180 and 25,500 in GIFT Nifty. 11:47 को मैंने चार्ट शेयर किया था, उसके बाद मार्केट 237 को you see the rally and all the way up price went right there. तो ये सारी चीजें मैं Live Market में शेयर करता हूँ। ये ग्रुप ज्वाइन करना इसलिए इंपॉर्टेंट है because आप यहाँ से जो सीख के जाते हो Live Market में कैसे अप्लाई होता है वो समझना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कौन से दिन आपको पीछे बैठना है, कौन से दिन आपको ट्रेड नहीं करना है, वो समझना ज्यादा इंपॉर्टेंट है because ये जब एक बार रैली करता है तो आपको पता है आप कहीं ना कहीं घुस के पैसा कमा सकते हो, लेकिन जब अगर मार्केट साइडवेज होने वाली है तो आप कैसे बचोगे, वो सारी चीजें मैं यहाँ पे शेयर करता हूँ। अभी Nifty को देख के एक बहुत ही क्लियर बायस हम डिटरमाइन कर सकते हैं। मैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज आपको बताने वाला हूँ, वो है रिलेटेड टू ऑर्डर फ्लो। जो आप हमेशा अगर आप यूट्यूब देखोगे, मेरा वीडियोस देखोगे तो आपको ऑर्डर फ्लो बहुत अच्छे से समझ में आएगा। इस पॉइंट पे हमारे पास क्या है, हमारे पास एक फेयर वैल्यू गैप है। इस फेयर वैल्यू गैप का अगर प्राइस 50% फिल नहीं करता है या फिल करके भी थोड़ा सा जो एरिया, ये आप देख रहे हो 50% के नीचे थोड़ी सी जो एरिया है, अगर प्राइस इसको ओपन छोड़ता है, मतलब कि समझो प्राइस यहाँ पे ओपन हुआ, प्राइस ने टेस्ट किया इस फेयर वैल्यू गैप को and price started running higher, तो जो मोमेंटम है, तो momentum is going to be very strong, very strong. ये चीज मुझे कैसे समझ में आई? अगर ये फेयर वैल्यू गैप पूरा फिल नहीं होता है, अगर पूरा फिल हो जाता है तो समझ जाना मार्केट थोड़े टाइम के लिए थोड़ा वेट करेगी, ज्यादा ऊपर या नीचे, थोड़ा सा ऊपर नीचे करके फिर अपना डायरेक्शन पकड़ेगी। लेकिन अभी के लिए मैं आपको एक क्लियर एंटिसिपेशन बता रहा हूं कि जब तक प्राइस इस फेयर वैल्यू गैप को पूरा फिल नहीं करेगी, मतलब यहां तक नहीं आती है, सिर्फ यहाँ पे ही कहीं टच करके ऊपर जाने का आपको डायरेक्शन देती है, तो बहुत स्ट्रॉन्ग मूव आने वाला है। अब एक और चीज हो सकती है कि प्राइस इस फेयर वैल्यू गैप को कभी टेस्ट करनी ही ना है, ठीक है। अगर प्राइस इस फेयर वैल्यू गैप को कभी टेस्ट करने नहीं आती है, दैट मीन्स <laughs> जब मार्केट ओपन होगी, मार्केट क्या करती है, सिर्फ ऊपर से ही रैली दे देती है, तो भी आप समझ जाना काफी एक स्ट्रॉन्ग मूव है। कहां तक जा सकता है ये मूव? अभी प्राइस ने हाई बनाया है, ऑल टाइम हाई आप देख सकते हो 25,433। तो जो नेक्स्ट एक्सपेक्टेशन है वो है 25,500, 25,600 एंड 25,700। ये तीन नंबर आप अपने चार्ट पे प्लॉट करके रखना। जब भी प्राइस आपको दिख रहा है कि इस डायरेक्शन में जा रहा है टुवर्ड्स 25,500, 25,600।
600, 25,700, वो हमारे मेजर ऑब्जेक्टिव्स है। <coughs> उसके बाद प्राइस क्या करता है वो, सॉरी, उसके बाद प्राइस क्या करता है वो हम बाद में डिटरमाइन करेंगे, लेकिन अभी हमारी एक्सपेक्टेशन है 25,500, 25,600, 25,700। अब आते हैं हम BankNifty की तरफ। आई एम सो सॉरी, थोड़ा सा कफ है मुझे। अब यहाँ पे भी आप देख सकते हो बहुत क्लियर एक्सपेक्टेशन है इसके ऊपर, काफी अच्छी लिक्विडिटी है, बाई साइड लिक्विडिटी आप इसे बोल सकते हो। मार्केट क्यों मूव करती है? मार्केट मूव करती है जहां पे लिक्विडिटी, स्टॉप लॉसेस होते हैं और इम्बैलेंस होता है। और एक हमारे पास है यहाँ पे काफी अच्छा हाई है 52,350 के आसपास, बहुत इजीली प्राइस क्या करेगा <coughs> इसको हंट कर देगा। सिंपल सी कंडीशन है, सिंपल सी कंडीशन है, ठीक है। जब तक प्राइस आपको ये फेयर वैल्यू गैप बना के दे रहा है और जब तक प्राइस इस 50% फेयर वैल्यू गैप को पूरा फिल नहीं कर रहा, मतलब नीचे जाके पूरा फिल नहीं कर रहा है, तब तक आपके पास क्लियर एक्सपेक्टेशन है कि प्राइस यहां से एक स्ट्रॉन्ग रैली देगा towards the buy side liquidity. जब तक ये फेयर वैल्यू गैप नहीं टूटता, इसको प्राइस Nifty को, BankNifty को नीचे गिरने से, नीचे गिरने की कोई जरूरत नहीं है, इसको ऊपर जाने से कोई नहीं रोक सकता जब तक ये फेयर वैल्यू गैप <coughs> सस्टेन कर रहा है। सेम चीज आप यहाँ पे देख सकते हो, जब तक ये फेयर वैल्यू गैप सस्टेन कर रहा है Nifty नहीं गिरेगा, चाहे कोई भी न्यूज आ जाए, चाहे कुछ भी हो जाए, Nifty नहीं गिरने वाला है। चाहे फेड, फेड रेट्स कम हो या ज्यादा हो, Nifty नहीं गिरने वाला है जब तक ये फेयर वैल्यू गैप सपोर्ट करेगा। It is a very strong support towards the context that it has created. Alright guys, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, आप देखना प्राइस कैसे प्ले आउट करता है आने वाले कुछ दिनों में, और वैसे हम डिटरमाइन करते हैं कि हमारा नेक्स्ट बायस क्या होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो so ensure you give a like, share this video with as many people as you can and comment on this video. Thank you so much guys. Bye.